नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Inter compartmental सह विशेष परीक्षा में आवेदन करने का आखिरी मौका, राजस्व कर्मचारियों का कार्यालय चलेगा इस भवन में। बिहार में Bird flu ने दी दस्तक, बिहार में 48 लाख MNREGA जॉब कार्ड हुआ रद्द। जसप्रीत बुमराह और श्रेयस अय्यर की इंजरी पर बीसीसीआई का बड़ा अपडेट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Inter compartmental सह विशेष परीक्षा में आवेदन करने का आखिरी मौका। अगर आप भी उन छात्रों में हैं जो Inter compartmental सह विशेष परीक्षा में आवेदन करने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल कल यानी 17 अप्रैल ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने का अंतिम दिन है। ऐसे में जिन छात्रों ने अब तक आवेदन नहीं किया है उनके लिए आवेदन करने के लिए कल तक का आखिरी मौका है। वहीं शुल्क जमा करने का अंतिम तारीख 24 अप्रैल तक निर्धारित किया गया है। इसके साथ ही बोर्ड के द्वारा Inter परीक्षा 2023 की उत्तर पुस्तिका के स्क्रूटनी के लिए आवेदन करने की आखिरी तारीख 17 अप्रैल यानी कि कल तक निर्धारित की गई है। बता दें कि इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा का आयोजन 26 अप्रैल से होने वाला है, जो कि 8 मई तक चलेगा। 3 मई से 17 जून तक इन शहरों के लिए चलेंगी तीन जोड़ी समर स्पेशल ट्रेन। कुछ ही दिनों में बच्चों के स्कूलों की गर्मी की छुट्टी की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में परिवार के लोग घूमने फिरने की योजना जरूर बनाते हैं। इसी को देखते हुए और यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को ध्यान में रखते हुए उनकी सुविधा के लिए रेलवे के द्वारा कई शहरों के लिए 3 मई से 17 जून तक के लिए तीन जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है। बता दें कि जिन तीन जोड़ी ट्रेन के परिचालन की शुरुआत की जाएगी उनमें Samastipur और Lokmanya Tilak Terminals के बीच शून्य एक शून्य चार तीन और शून्य एक शून्य चार चार, दानापुर और पुणे के बीच शून्य एक शून्य तीन नौ और शून्य एक शून्य चार शून्य एवं Chhatrapati Shivaji Maharaja Terminal और मुंबई और मालदा टाउन के बीच शून्य एक शून्य तीन एक और शून्य एक शून्य तीन दो स्पेशल ट्रेन शामिल हैं। ऑनलाइन ठगी के दो मामले का हुआ खुलासा। एक बार फिर से पुलिस के द्वारा ऐसे दो गैंग को अपनी गिरफ्त में लिया गया है जिन्होंने लोगों से ठगी की, की है। बता दें कि पहला मामला 50 लाख से ज्यादा की ठगी का है। दरअसल ठग ने मोबाइल में एनीडेस्क ऐप इंस्टॉल करवाकर प्रार्थी के खाते से 42 लाख रुपए निकाल लिए और जब यह मामला पुलिस थाने पहुंची तो यह जानकारी निकलकर सामने आई कि सारे पैसे झारखंड के जामताड़ा में निकाले गए हैं, जिसके बाद पुलिस के द्वारा इस वारदात में शामिल दो भाइयों को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसकी पहचान अर्जुन मंडल और नकुल मंडल के रूप में की गई है। बता दें कि पूछताछ में यह सामने आया है कि दोनों अपराधियों के द्वारा पिछले पांच साल में पांच करोड़ रुपए से अधिक की ठगी की जा चुकी है। इसके अलावा दूसरा मामला अंजोरा चौकी पुलिस क्षेत्र के ग्राम चंगोरी का है, जहां ठगों के द्वारा झुम्मन नाम के किसान से लोन देने के नाम पर 8 लाख रुपए की ठगी की गई है। इस मामले में आरोपी संजीव कुमार के द्वारा पुलिस को बताया गया है कि उसने कर्ज उतारने के लिए ठगी की है। राजस्व कर्मचारियों का कार्यालय चलेगा इस भवन में। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री आलोक कुमार मेहता के द्वारा सख्त निर्देश देते हुए कहा गया है कि बिहार के सभी राजस्व कर्मचारियों का कार्यालय सरकारी भवन में ही संचालित किया जाएगा और अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो संबंधित पदाधिकारियों पर इसको लेकर कार्यवाही की जाएगी। मालूम हो कि कार्रवाई करने के निर्देश मंत्री आलोक मेहता के द्वारा अपर समाहर्ता यानी कि एडीएम को दिया गया है। बता दें कि जिन स्थानों पर राजस्व कर्मचारियों का कार्यालय चलाया जाएगा यह स्थान उनके हल्का में स्थित पंचायत सरकार भवन, पंचायत भवन, सामुदायिक भवन या फिर कोई अन्य सरकारी भवन हो सकता है। और अगर किसी गैर सरकारी भवन में राजस्व कर्मचारियों का कार्यालय चलता है तो उस कार्यालय को अवैध माना जाएगा। बिहार में Bird flu ने दी दस्तक। Bird flu ने अपना कदम बिहार में रख दिया है। दरअसल राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान भोपाल के द्वारा बिहार के भागलपुर बरारी में बड़ी संख्या में मुर्गे मुर्गियों की मौत के बाद लिए गए सैंपल की जांच करने के बाद यह जानकारी निकलकर सामने आई है, जिसके बाद जिला प्रशासन के द्वारा बरारी क्षेत्र में एक किलोमीटर तक के क्षेत्र को संक्रमित घोषित कर दिया गया है। डीएम सुब्रत कुमार सेन के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार कुक्कुट क्षेत्र के नमूनों में एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस की पुष्टि की गई है। ऐसे में फ्लू को लेकर अलर्ट घोषित कर दिया गया है। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस रोग के रोकथाम को लेकर मुर्गे मुर्गियों और अंडों को नष्ट किया जाना है। इसके साथ ही 9 किलोमीटर की परिधि वाले क्षेत्र में मुर्गे मुर्गियों, बत्तख और अन्य पक्षियों की संख्या का आकलन किया जा रहा है, जबकि प्रभावित क्षेत्र के 10 किलोमीटर के एरिया में पाए जाने वाले सभी पोल्ट्री फार्म और मुर्गे के मांस बिक्री की दुकानें को बंद कर दिया गया है। बिहार में मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। बिहार में दिन प्रतिदिन पारा बढ़ता जा रहा है। ऐसे में बिहार मौसम सेवा केंद्र द्वारा जारी एक बुलेटिन के अनुसार राज्य में 24 अप्रैल तक भीषण गर्मी पड़ने की संभावना जताई गई है। वहीं मौसम वैज्ञानिक आनंद शंकर के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राज्य में अगले चार से पाँच दिनों के बाद बिहार के अधिकांश भागों में तापमान बयालीस से चौवालीस डिग्री तक पहुंच सकता है। इसको लेकर मौसम विभाग की ओर से अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस दौरान जिन जिलों में लू की स्थिति बनी रहेगी उनमें गोपालगंज, सिवान, मुजफ्फरपुर, Samastipur, वैशाली, अरवल, भोजपुर, जहानाबाद, रोहतास, बेगूसराय, गया, लखीसराय, नालंदा, नवादा, पटना, बांका और मुंगेर में लगभग अड़सठ प्रखंड शामिल हैं। बिहार के लोगों को कैंसर का इलाज करवाने के लिए नहीं जाना होगा बाहर। बिहार के लोगों को कैंसर का इलाज करवाने के लिए बिहार से बाहर अब नहीं जाना होगा। दरअसल बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा Jai Prabha Medanta super speciality hospital में कैंसर रोग का इलाज करवाने के लिए व्यवस्था करने का आग्रह किया गया, जिस पर डॉक्टर नरेश त्रिहान के द्वारा बताया गया है कि अगले दो महीने में यहाँ कैंसर का इलाज शुरू हो जाएगा, जिस पर मुख्यमंत्री के द्वारा उनका आभार व्यक्त किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी बिहार के लोगों को कैंसर का इलाज करवाने के लिए महाराष्ट्र जाना पड़ता है, लेकिन दो महीनों के बाद लोगों को इलाज करवाने के लिए बिहार से बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बिहार में 48 लाख MNREGA जॉब कार्ड हुआ रद्द। ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री श्रवण कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार MNREGA जॉब कार्ड में फर्जीवाड़े को रोकने के लिए बिहार के सैंतालीस लाख बहत्तर हजार तीन सौ उनचास MNREGA जॉब कार्ड को रद्द कर दिया गया है। वहीं MNREGA आयुक्त राहुल कुमार के द्वारा भी सभी जिलों को निर्देश दिया गया है कि वह फर्जीवाड़े पर कार्रवाई करे और अगर किसी प्रकार की नकली जॉब कार्ड पर कोई भुगतान लिया गया हो तो तुरंत उस राशि की वसूली करे। बता दें कि जिन कार्डों को रद्द किया गया है वे सभी कार्ड नकली तथा अनुपयोगी जॉब कार्ड है। वहीं बिहार के जिन जिलों के जॉब कार्ड को रद्द किया गया है उनमें बेगूसराय, बक्सर, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, नालंदा, नवादा, पूर्वी चंपारण और पूर्णिया आदि शामिल है।
पैंतीस साल के हुए तेज प्रताप। राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और बिहार सरकार के वन पर्यावरण एवं जलवायु मंत्री तेज प्रताप यादव आज 35 साल के हो चुके हैं। बता दें कि बीते दिन यानी कि रविवार को तेज प्रताप यादव ने अपनी मां राबड़ी देवी से आशीर्वाद लेकर अपने जन्मदिन की तस्वीरें ट्वीट कर शेयर कर जानकारी दी है। बता दें कि तस्वीर को शेयर करते हुए तेज प्रताप यादव ने लिखा है कि माँ का स्नेह और आशीर्वाद मेरे सर पर सदा बना रहे, मेरे इस जन्मदिन पर इससे बढ़कर कोई और तोहफा मेरे लिए हो ही नहीं सकता। वहीं उनके इस पोस्ट पर उनके फैंस और कार्यकर्ताओं के द्वारा लगातार उन्हें जन्मदिन की बधाई दी जा रही है। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर प्रशांत किशोर का बयान। चुनावी राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर के द्वारा अपने जन सुराज पदयात्रा के दौरान वैशाली के लोगों को संबोधित करते हुए 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा है कि अभी वैशाली में पदयात्रा चल रही है तो वैशाली के लोग चाहते हैं कि चुनाव लड़े, इसलिए अगर कोई ईमानदार प्रत्याशी खड़ा होता है तो जनसुराज उनकी भी मदद करेगा, लेकिन उसके लिए आपको भी खड़ा होना होगा और आपको हमारी मदद करनी होगी। उन्होंने कहा कि जब तक पदयात्रा पूरी नहीं हो जाती तब तक दल बनाकर चुनाव लड़ने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। और इसके साथ ही यह भी दावा किया जा नहीं और इसके साथ ही यह भी दावा नहीं किया जा सकता है कि लोकसभा चुनाव से पहले पदयात्रा खत्म हो जाएगी। लोकसभा चुनाव को लेकर हम पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक आज आज यानी कि 16 अप्रैल को बिहार की राजधानी पटना स्थित पनास होटल में हम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष कुमार सुमन की अध्यक्षता में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई। बता दें कि इस बैठक का उद्घाटन जीतन राम मांझी के द्वारा किया गया। इसके साथ ही इस बैठक में पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, असम, दिल्ली के भी हम पार्टी के प्रधान महासचिव राजेश पांडे के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में कई मुद्दों पर फैसला लिया जाएगा और साथ ही साथ पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के द्वारा कई मामलों पर विचार भी किए गए। हालांकि मुख्य रूप से इस बैठक में लोकसभा चुनाव को लेकर रणनीति बनाई गई है और यह विचार विमर्श किया गया है कि लोकसभा चुनाव किस तरह से लड़ा जाएगा। सीएम नीतीश की विपक्षी एकता को लगा झटका। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा देश के सभी विपक्षी पार्टियों को एक करने की जी तोड़ कोशिशें की जा रही हैं। वहीं अब उनके सपने को नया झटका लग गया है। कुछ दिनों पहले ही विपक्षी एकता को लेकर एनसीपी प्रमुख शरद पवार की मुलाकात कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी से हुई थी। वहीं अब ऐसी खबर सुनने को आ रही है कि एनसीपी कर्नाटक विधानसभा चुनाव में चालीस से पैंतालीस सीटों पर अपने उम्मीदवार को उतारना चाह रही है। बता दें कि अगर ऐसा होता है तो कांग्रेस की परेशानी बढ़ सकती है। दरअसल एनसीपी अपना राष्ट्रीय दर्जा खो चुकी है। इसी को लेकर एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल के द्वारा कहा गया है कि हमें अपनी राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा फिर से हासिल करने के लिए कदम उठाने होंगे। सुशील मोदी ने नीतीश सरकार पर आंकड़े छिपाने का लगाया आरोप। बिहार सरकार के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी के द्वारा पूर्वी चंपारण में जहरीली शराब से हुई लोगों की मौतों को आंकड़े को छुपाने को लेकर बिहार सरकार पर आरोप लगाया गया है। सुशील मोदी ने कहा कि पूर्वी चंपारण में जहरीली शराब से मरने वाले लोगों की कुल संख्या 22 है, तो वहीं दो दर्जन से अधिक लोगों का इलाज चल रहा है और कई लोगों ने अपनी आंखों की रोशनी भी खो दी है। लेकिन आंकड़े को बिहार सरकार के द्वारा छुपाया जा रहा है और मौत का कारण डायरिया या अज्ञात बीमारी को बताया जा रहा है। इसके साथ ही पुलिस के डर से भी बिना पोस्टमार्टम के कई मृतकों के शव को जला भी दिए गए हैं, जिनमें अधिकतर दलित और पिछड़ी जातियों के लोग शामिल है। सुशील मोदी ने कहा कि जहरीली शराब से मरने वाले लोगों को चार चार लाख रुपए मुआवजे के रूप में देने की स्पष्ट नीति बनाने के लिए सीएम नीतीश को सर्वदलीय बैठक बुलानी चाहिए। जिस तरह जिस तरह सरकार ने छपरा में जहरीली शराब पीने से मरने वाले लोगों के आंकड़े को छुपाया था, ठीक उसी तरह पूर्वी चंपारण में भी यही किया जा रहा है। जसप्रीत बुमराह और श्रेयस अय्यर की इंजरी पर बीसीसीआई का बड़ा अपडेट। बीते दिन शनिवार को बीसीसीआई के द्वारा भारत के तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और श्रेयस अय्यर के इंजरी को लेकर एक बड़ा अपडेट दिया गया है। बता दें कि बोर्ड के द्वारा दिए गए अपडेट के अनुसार भारत के मुख्य तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह का न्यूजीलैंड में बैक के निचले हिस्से की सफल सर्जरी के बाद दर्द से राहत मिली है और उन्होंने बेंगलुरु में राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी में रिहेबिलिटेशन शुरू कर दिया है। वहीं श्रेयस अय्यर अपनी चोट से निजात पाने के लिए बैक की सर्जरी करवाने वाले हैं। दरअसल भारत के स्टार तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और middle order batsman Shreyas Iyer back injury से जूझ रहे हैं। ऐसे में अब यह देखना दिलचस्प होगा कि दोनों खिलाड़ी टीम इंडिया के लिए वर्ल्ड कप से पहले पूरी तरह से फिट हो पाते हैं या नहीं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अभिषेक राज, बिट्टू कुमार राज, मृत्युंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, शंकर मुखिया, रविशंकर, देव देवानंद देव, आस्था कुमारी, कन्हैया कुमार, आरुषि कुमारी, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, मुटु रंगीला, पवन कुमार सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप खुद को ऑनलाइन ठगी से बचाने के लिए क्या एहतियात बरतते हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।